दोस्तों, अगर आप लोग भी कोटक महिन्द्रा बैंक में अपना online ही जीरो बैलेंस का अकाउंट ओपन करवाना चाहते हैं तो इस वीडियो को कंप्लीट जरूर देखें। इस वीडियो में मैंने आपको बताया है कि आप किस तरह से पेपरलेस यानी कि अपने मोबाइल फ़ोन से ही घर बैठे कोटक महिन्द्रा बैंक में online ही जीरो बैलेंस के एक अकाउंट को ओपन करवा सकते हैं। बात करें इस अकाउंट के बेनिफिट्स के बारे में, फैसिलिटी के बारे में और फीचर्स के बारे में, तो आप इस अकाउंट में काफ़ी सारे बेनिफिट्स और फीचर्स मिल जाते हैं। सबसे पहले तो इसकी फैसिलिटी ये है कि इसमें आपको कोई भी बैलेंस मेंटेन करना नहीं पड़ेगा और दूसरी फैसिलिटी ये है कि ये अकाउंट बिल्कुल पेपरलेस है और आप लोगों को कोई भी ब्रांच वगैरह में विजिट करना नहीं पड़ेगा। साथ ही आप लोगों को इस अकाउंट में एक डेबिट कार्ड भी मिल जाता है और इस डेबिट कार्ड के जरिए आप लोग कोई भी ऑनलाइन शॉपिंग के लिए भी ट्रांजैक्शन कर सकते हैं और साथ ही आप लोग चाहें तो फिजिकल डेबिट कार्ड भी ऑर्डर करके किसी भी एटीएम से पैसों का विड्रॉल कर सकते हैं। इसमें तो किस तरह से आप लोगों को कोटक महिन्द्रा बैंक में जीरो बैलेंस का एक सेविंग अकाउंट अपने मोबाइल फोन से ओपन करना है, जानने के लिए वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें जिससे कि आने वाली और भी वीडियोस की भी नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिलेगा, जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप इस वाले पेज पर आ जाएंगे। यहाँ पर लिखा हुआ है open zero balance account online. इसके बाद सबसे पहले मैं आपको इस अकाउंट के कुछ बेनिफिट्स और फीचर्स के बारे में बता देता हूँ। तो सबसे पहला तो फीचर आपको इसमें ये मिल जाता है कि ये कोटक महिन्द्रा बैंक का जो भी अकाउंट है ये फुल्ली डिजिटल अकाउंट है। इसी के साथ इसकी जो भी सर्विसेज हैं वो आप एक एप्लीकेशन में ही मैनेज कर सकते हैं। इसी के साथ इसमें जो सबसे अच्छा फीचर है वो ये है कि आपको कोई भी बैलेंस मेंटेन करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये अकाउंट आपका बिल्कुल जीरो बैलेंस अकाउंट रहने वाला है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको कुछ रिवार्ड पॉइंट्स भी मिल जाते हैं। बात करें इसके अदर बेनिफिट्स के बारे में तो इस अकाउंट में आपको कोई भी मिनिमम बैलेंस रिक्वायरमेंट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसी के साथ आपको इस अकाउंट में आप जितना भी पैसा रखेंगे उस पर आपको चार परसेंट का इंटरेस्ट रेट मिलने वाला है। इसी के साथ यहाँ पर आपको एक वर्चुअल डेबिट कार्ड मिल जाता है और साथ ही आप लोगों को यहाँ पर बिल्कुल फ्री क्रेडिट कार्ड मिल जाता है, जिसमें कि आपको कोई भी चार्जेस वगैरह देने नहीं पड़ते हैं। इसी के साथ अगर आप कोई भी डिजिटली ट्रांजैक्शन वगैरह करते हैं like F T, M P S, U P I और गूगल पे, फ़ोन पे, तो इस पे भी आपको कोई भी चार्ज पे नहीं करना पड़ेगा। आप लोग सभी ऑनलाइन ट्रांजैक्शन बिल्कुल फ्री में कर सकते हैं और साथ ही आप लोगों को जो भी डेबिट कार्ड मिलेगा इससे भी आप लोग ऑनलाइन शॉपिंग वगैरह कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, ये तो बेनिफिट्स की बात हो गई। अब हम बात कर लेते हैं कि आप किस तरह से कोटक महिन्द्रा बैंक में एक जीरो बैलेंस का सेविंग अकाउंट ओपन करेंगे। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर अपना एक मोबाइल नंबर एंटर कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पर ईमेल आईडी फिल कर देनी है। ईमेल आईडी फिल करने के बाद आपको पिन कोड टाइप कर देना है, जो भी आपके एरिया का पिन कोड है।
इसके बाद I am not a robot वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको ओपन नाउ वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे, इसके बाद आपको अपना यहाँ पर पैन कार्ड नंबर एंटर कर देना है। पैन कार्ड नंबर एंटर करने के बाद आपको आधार नंबर फिल कर देना है। पैन और आधार नंबर फिल करने के बाद आपको नीचे की साइड में यहाँ पर कुछ टर्म्स एंड कंडीशन है, इन्हें रीड कर लेना है और इसके बाद आपको दोनों पर ही टिक लगा देना है और प्रोसीड टू वेरीफाई वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको प्रोसीड वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। प्रोसीड करने के बाद अब आपके आधार कार्ड में जो भी मोबाइल नंबर लिंक है, उस मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। ओटीपी यहाँ पर आपको फिल कर देना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपनी ऑक्यूपेशनल डिटेल को फिल करना है। तो यहाँ पर आपको सिलेक्ट ऑक्यूपेशन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब आप जो भी जिस भी तरह का ऑक्यूपेशन करते हो, आपको इस लिस्ट में से सिलेक्ट कर लेना है। ऑक्यूपेशन को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर सोर्स ऑफ इनकम के बारे में पूछा जा रहा है, तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है। आपकी इनकम जिस भी टाइप की हो दोनों में से सिलेक्ट कर लेना है कि फैमिली इनकम है या फिर आपकी इन्वेस्टमेंट इनकम है। इनकम सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपकी जो भी एनुअल इनकम है, यानी कि ईयरली आप कितना कमाते हैं, वो आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर आप सिंगल हैं या फिर मैरिड हैं, वो आपको यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। जैसे कि मैं सिंगल हूँ, मैंने सिंगल सिलेक्ट कर लिया। अब आपको यहाँ पर अपने फादर का नाम फिल कर देना है। फादर का नाम फिल करने के बाद यहाँ पर आपको अपनी मदर का नाम फिल करना है। ये आप देख सकते हो कुछ सिक्योरिटी रीजन की वजह से आपसे पूछा जा रहा है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर अपनी मदर का नाम नीचे के साइड में फिल करना है। इसके बाद यहाँ पर दोबारा से मदर का नाम फिल कर देना है और इसके बाद प्रोसीड वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर अपना न्यू एड्रेस को फिल करना है। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको हाउस नंबर या फिर फ्लैट नंबर, इसके बाद यहाँ पर एड्रेस वन लाइन, यहाँ पर सेकेंड लाइन में एड्रेस, यहाँ पर आपको लैंड लाइन यानी कि आस पड़ोस में कोई भी फेमस जगह हो उसे फिल करेंगे। इसके बाद यहाँ पर अपने एरिया का पिन कोड और प्रोसीड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पर अपनी नॉमिनी डिटेल को फिल करना पड़ेगा। अगर आप नॉमिनी को ऐड करना चाहते हैं तो ऐड नॉमिनी नाउ वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे अब आपको यहाँ पर अपनी नॉमिनी का फुल नेम एंटर कर देना है। आप जिसे भी नॉमिनी बनाना चाहते हैं यहाँ से आपको नॉमिनी से आपका क्या रिलेशन है वो सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद डेट ऑफ बर्थ सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पर आपको नॉमिनी का कंप्लीट एड्रेस फिल कर देना है। जैसे कि नॉमिनी एड्रेस फिल करने के बाद प्रोसीड वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही प्रोसीड वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको ऑल पर सिलेक्ट कर देना है और प्रोसीड टू एमपिन वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है।
बाद अब आपको यहाँ पर एक एम पिन सेट कर लेना है अपने हिसाब से और इसके बाद आपको दोबारा से वही एम पिन यहाँ पर दोबारा से एंटर कर देना है और आपका ये एम पिन सिक्स डिजिट का रहने वाला है। ये आपको स्ट्रॉन्ग एम पिन सिलेक्ट करना है। इसके बाद कंफर्म एम पिन वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आप देख सकते हो आपका जो भी एम पिन है वो सक्सेसफुली सेट हो चुका और यहाँ पर आप देख सकते हो आपका वर्चुअल डेबिट कार्ड का फोटो भी आ चुका है। और अगर आप इसे ऑनलाइन में भी यूज करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर इस वाले ऑप्शन को ऑन कर लेना है और प्रोसीड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर लिख के आ जाएगा congratulation you are eligible for a credit card, यानी कि आप यहाँ पर क्रेडिट कार्ड के लिए भी एलिजिबल हैं और आपका क्रेडिट कार्ड भी आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। इसमें आपका लाइफ टाइम फ्री फ्री ये एनुअल क्रेडिट कार्ड है, कोई भी फीस नहीं, कोई भी ज्वाइनिंग फीस नहीं, आपको प्रोसीड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ यहाँ पर आपको अकाउंट नंबर, आईएफएससी कोड वगैरह सभी कुछ मिल जाएगा और यूपीआई हैंडल भी आपको देखने को मिल जाएगा। इसके बाद यहाँ पर आपको कुछ स्क्रॉल डाउन करना है, नीचे के साइड में आना है। यहाँ पर आपको आपके एटीएम कार्ड का नंबर देखने को मिल जाएगा, साथ ही एक्सपायरी डेट भी देखने को मिल जाएगी और सीवीवी नंबर भी देखने को मिल जाएगा। इसके बाद आपको वीडियो केवाईसी को कंप्लीट करना है। तो वीडियो केवाईसी कंप्लीट करने के लिए कुछ नीचे की साइड में आएंगे। यहाँ पर आपके अकाउंट से रिलेटेड फीचर्स आपको देखने को मिल जाएंगे कि इस अकाउंट में आपको कौन-कौन से फीचर्स मिले हैं। इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो एक ऑप्शन देखने को मिलेगा कंप्लीट फुल केवाईसी। तो आपको यहाँ पर कंप्लीट फुल केवाईसी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। जब तक आपकी कंप्लीट फुल केवाईसी नहीं होने वाली है तब तक आपका अकाउंट इसमें कंप्लीट नहीं होगा। तो इसके लिए आपको कंप्लीट फुल केवाईसी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करेंगे, इसके बाद आपको बताया जा रहा है कि केवाईसी करने के लिए आपके पास क्या-क्या चीजें होनी चाहिए। तो सबसे पहले तो आपके पास ओरिजिनल पैन कार्ड होना चाहिए, आपकी एक प्रोफाइल पिक्चर होनी चाहिए यानी कि सेल्फी। इसके बाद सिग्नेचर आपको एक सादा कागज पर कर लेने हैं और प्रोसीड। अब यहाँ पर आपको एक न्यू एड्रेस को फिल कर देना है और इसके बाद प्रोसीड वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर दो तीनों ही ऑप्शन पर आपको टिक लगा देना है और एग्री वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पर लोकेशन की परमिशन मांगी जा रही है, आपको कंटिन्यू करना है और अलाउ वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर अपने पैन कार्ड का एक फोटो लेना है। टेक ए फोटो वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। परमिशंस कैमरा की मांगेगी, आपको अलाउ करना है और कुछ इस तरह से आपको फोटो को खींच लेना है। फोटो लेने के बाद आपको अपनी सेल्फी को अपलोड करना है और इसके बाद आपको अपने सिग्नेचर को भी अपलोड करना पड़ेगा। सिग्नेचर का भी फोटो आपको कुछ इस तरह से ले लेना है। अब देखिए तीनों चीजें ही हमने यहाँ पर अपलोड कर दी हैं, पैन कार्ड का फोटो, सिग्नेचर और सेल्फी।
इसके बाद यहाँ पर click here to start your video KYC वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपकी वीडियो केवाईसी यहाँ पर स्टार्ट हो चुकी है, आप देख सकते हो। Kotak Mahindra Bank की तरफ से एक अधिकारी वीडियो केवाईसी के दौरान आपसे कांटेक्ट करेगा। इसके बाद आपसे कुछ बेसिक सी चीजें पूछेगा, आपका ओरिजिनल पैन कार्ड मांगेगा, वो आपको दिखा देना है। इसी के साथ आपको अपने सिग्नेचर जो कि आपने सादा कागज पर किए हुए हैं वो भी आपको दिखाना पड़ेगा। और भी कुछ बेसिक सी डिटेल पूछी जाएगी, वो आपको यहाँ पर वीडियो कॉल के जरिए Kotak Mahindra Bank के अधिकारी को सभी कुछ इन्फॉर्मेशन बता देनी है। वीडियो केवाईसी कंप्लीट होगी, यहाँ पर लिख के आ जाएगा thank you for your time, we are processing your request, we will receive confirmation once your request is processed. आपकी जो भी रिक्वेस्ट है वो प्रोसेसिंग में पहुंच जाएगी। इसके बाद आपको मैसेज के जरिए पता चल जाएगा और आपने जो भी ईमेल आईडी दी है उस ईमेल आईडी पर भी मैसेज आ जाएगा, मेल आ जाएगा कि आपका जो भी Kotak Mahindra Bank में अकाउंट है वो कम्प्लीटली पूरी तरह से ओपन हो चुका है। इसके बाद आपको अकाउंट नंबर वगैरह तो मिल ही चुका है और साथ ही आप लोगों को Kotak Mahindra Bank का एप्लीकेशन भी डाउनलोड कर लेना है और उसी एप्लीकेशन के माध्यम से आप लोग इस अकाउंट को पूरी तरह से मैनेज कर पाएंगे। सो इस तरह से आप लोग बहुत ही आसानी से Kotak Mahindra Bank में घर बैठे ही एक जीरो बैलेंस का सेविंग अकाउंट ओपन कर सकते हैं। आई होप आप लोगों को वीडियो काफी पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स में शेयर करें। मिलते हैं दोस्तों फिर से किसी एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ।